तो देखिए, अब अमेरिका के गठबंधन में रहेंगे तो थोड़ी ना आपको सत्संग सीखेंगे, बदमाशी ही सीखेंगे और यही कुछ हो रहा है अब जापान के साथ में। जी हाँ, अभी कल परसों की ही बात है जब हम लोगों ने एक वीडियो में डिस्कशन किया था, काफी इंपॉर्टेंट था, और वो कुछ ऐसा था कि जहां पर भारत को रशियन Crude Oil खरीदने पर वेस्टर्न कंट्रीज एक विलन के तौर पर प्रेजेंट कर रही है, तो जापान वहां पर कूद पड़ा, एक भारी भरकम सा विश्लेषण छापा, सारे फैक्ट्स रखे सामने और ये बताया कि देखिए भारत विलन नहीं बल्कि एक हीरो है जिसने रशियन Crude Oil खरीदकर इंटरनेशनल मार्केट में किसी न किसी बहाने रशियन Crude Oil को लाया और फाइनली दुनिया को एक बहुत बड़े क्राइसिस से बचाया। वरना आज जो Crude Oil सत्तर रुपए डॉलर प्रति बैरल में उपलब्ध है वो दो सौ तक मिलता आपको। तो इस तरह से भारत ने दुनिया भर की मदद की है, खासकर वेस्टर्न कंट्रीज की। तो इस मामले को लेकर भारत के ऊपर ज्यादा आरोप प्रत्यारोप ना लगाए जाएं। ये कल वीडियो देखा था आप लोगों ने, लेकिन वहां पर दोस्तों मैंने आपको एक हिंट दी थी और वो हिंट कुछ ऐसी थी कि मैंने आपसे कहा था कि देखिए जापान ये जो कुछ कह रहा है सही तो है और ये बात सारे लोग जानते भी हैं, लेकिन जापान का स्पेशली इस मोमेंट पर इस तरह की बातें करना कुछ अपना बचाव करने जैसा भी दिखाई दे रहा है। कारण यह है कि जापान ने भी सारे नियम कानून कायदे जो कि खुद ने उसने बनाए थे उन्हें तोड़कर रशिया से वापस तेल गैस खरीदना शुरू कर दिया है। जापान जो कि खुद जी सेवन का मेंबर है, जी सेवन वही जिसने प्राइस कैप इंपोज किया है रशियन Crude Oil पर, उसके बावजूद इन सारी चीजों को धता बताते हुए जापान ने Crude Oil रशिया से खरीदना वापस से शुरू कर दिया है, जिसके चलते अमेरिका के द्वारा जापान के ऊपर दबाव भी बनाया जा रहा है कि क्यों खरीद रहे हैं आप, लेकिन इसके बावजूद जापान की मजबूरी है और वो रशियन तेल गैस खरीद रहा है। तो यहाँ पर उसने अपनी बात ढकने के लिए भारत को हीरो बनाकर प्रेजेंट किया। भारत का तो फायदा हुआ ही इससे, लेकिन जापान ने भी कहीं ना कहीं अपनी खुली हुई चीज को ढक लिया। अब ये जो मैंने अनुमान लगाया था इसके कुछ पुख्ता सबूत भी निकलकर सामने आए हैं। हम लोग अक्सर सखालेन वन के बारे में बात करते हैं। सखालेन वन वो परियोजना है रशिया की जिसमें भारत, जापान और अमेरिका जैसे देशों ने भी इन्वेस्ट किया था, लेकिन रशिया यूक्रेन वॉर के बाद जापान और अमेरिका अलग हो गए थे और इन्होंने अपनी भागीदारी इस सखालेन वन परियोजना में छोड़ रखी थी और उसके बाद इस परियोजना को काफी ज्यादा झटका भी लगा और इस परियोजना का जो प्रोडक्शन था वो भी काफी ज्यादा घट गया। हालांकि बाद में रशियन कंपनीज ने अच्छा काम किया और वापस सखालेन वन का जो प्रोडक्शन था वो एज it is कर दिया जैसा कि पहले हुआ करता था। लेकिन मैं आपको बता दूं दोस्तों कि सखालेन टू भी एक परियोजना है, जी हाँ, जिसमें एलएनजी को लेकर जापान का करार है और इसमें एक जापानीज कंपनी जिसका नाम मित्सुई है उसका शेयर बाईस दशमलव पांच प्रतिशत का है और यहां से एलएनजी की सप्लाई जापान को की जाती है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इसी मित्सुई कंपनी की तरफ से रिसेंटली एक बयान दिया गया है। इनकी तरफ से कहा गया है कि देखिए हम लोगों ने सारे आकलन लगा लिए और आकलन लगाने के बाद हम लोग इस निष्कर्ष पर पहुंचे हैं कि हम लोग सखालेन टू परियोजना से बाहर नहीं होने जा रहे हैं और ये जिस तरह से चल रही है ये लंबे समय तक इसी तरह से चलती रहेगी और इस परियोजना के जरिए जापान को जो एलएनजी मिल रही है यहाँ से उसे जापान पहले की तरह लेता रहेगा, किसी तरह की कोई बाधा बीच में नहीं आ रही है और सखालेन वन की तरह सखालेन टू से बाहर निकलने का कोई इरादा नहीं है। अब मैं आपको बता दूं कि जापान के ऊपर पहले कई तरह के दबाव बन रहे थे और ये दबाव रशिया और अमेरिका दोनों की तरफ से डाले जा रहे थे। अमेरिका अगेन यही कह रहा था कि देखिए आप इस परियोजना से बाहर निकल जाइए, क्यों रशिया को फायदा पहुंचाते हैं। और रशिया जिस तरह का दबाव बना रहा था वो कुछ अलग ही टाइप का था कि देखिए आप यूक्रेन को इतना समर्थन वगैरह मत दीजिए, हम पे इतने सारे प्रतिबंध वगैरह मत लगाइए, वरना ये सारे एनर्जी के सोर्सेस की लाइन आपके लिए कट जाएगी, उसके बाद काफी दिक्कतों का सामना आपको करना पड़ेगा। तो हर हाल में रशिया की ही धमकी काम आई और रशिया के साथ दोबारा से इन्होंने क्रूड ऑयल और नेचुरल गैस के लिए व्यापार शुरू किया। और अब ये लोग इस निष्कर्ष पर पहुंचे हैं कि सखालेन 2 में अपनी जो भागीदारी है उसे एज it is रखा जाएगा और रशिया से जो नेचुरल गैस ये लोग खरीदते आए हैं ये लगातार इसी तरह से खरीदते रहेंगे। इसमें किसी तरह का दबाव अब ये लोग फेस नहीं करने वाले हैं जो कि वेस्टर्न कंट्रीज द्वारा डाला जाता है। और जैसे हर कॉन्फ्लिक्ट में अमेरिका अपना हित देखता है, इस कॉन्फ्लिक्ट में जापान भी उसी की तरह अपना हित देखेगा। तो अब आप समझ चुके होंगे कि जापान ने कुछ समय पहले वो विश्लेषण क्यों किया था और क्यों बताया था कि भारत ने पूरी दुनिया को रशियन तेल खरीदकर एक बहुत बड़े संकट से बाहर निकाला है, क्योंकि अल्टीमेटली जापान को भी ये सारी चीजें करनी है। भारत ने जो किया और उसके गुणगान के लिए जापान ने जो भी कहा वो बिल्कुल सत्यता है, उसमें कोई दो मत नहीं है, वो सारे फैक्ट्स के आधार पर ही कहा गया था और इस बात को वाकई में दुनिया मानती भी है। लेकिन स्पेशली इस तरह की तारीफ करने के पीछे एटलीस्ट मेरा तो यही मानना है कि जापान का अपना खुद का स्वार्थ था, वो अपनी खुद की चीजें ढकने के लिए एक पर्दा तैयार कर रहा था जिसमें भारत एक बहाने के तौर पर उसने इस्तेमाल किया। अब इस पूरे मुद्दे पर दोस्तों आपका क्या मानना है नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा।